सो नाउ स्टूडेंट्स, ये एक बहुत बहुत मज़े का टॉपिक है, बहुत डिफरेंट टॉपिक है। तो पहले ये समझें कि ये जो लिंक Juice है ये कोई टेक्निकल टर्मिनोलॉजी नहीं है, ये SEO की दुनिया का एक जार्गन वर्ड है, या यूं कहें कि एक बज़ वर्ड है। मतलब it has nothing to do with technology, इसका मैजेंटो, सी, पीएचपी से कोई ताल्लुक नहीं है। लिंक Juice का बेसिकली मतलब ये है आसान लफ्ज़ों में कि ये बेसिकली अगर मैंने अपनी वेबसाइट में किसी एक्सटर्नल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यानी मैं अगर मैंने यूज़र को ये फैसिलिटी दी है कि वो मेरी वेबसाइट में रहते हुए लेट सपोज C N N dot com पे जा सकता है मेरी वेबसाइट पे क्लिक करके, या मेरी वेबसाइट पे क्लिक करके लेट सपोज वो दराज डॉट पी के पे जा सकता है। तो इनफैक्ट जो मेरी वेबसाइट है वो बीबीसी या दराज को एक वोट ऑफ कॉन्फिडेंस प्रोवाइड कर रही है। मतलब link juice is that you know that a power of quality जो एक वेबसाइट किसी दूसरी वेबसाइट को प्रोवाइड कर सकती है। अब ये जो पावर है ना, ये बहुत रिलेटिव टर्म है। तो पुटिंग इट सिंपली, ये बीबीसी या दराज डॉट पी के के ऊपर कितनी और वेबसाइट कॉन्फिडेंस करती हैं, कितनी और वेबसाइट्स का वोट ऑफ कॉन्फिडेंस है, ये जो इसको बेसिकली हम लोग लिंक Juice बोलते हैं। तो अगर इसका इसका इंपैक्ट क्या होगा, मतलब लिंक Juice हम डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन why we are discussing it. तो अगर वेबसाइट ए को, यानी बीबीसी डॉट कॉम है, वो रेफर कर, फॉर एग्जांपल मेरी वेबसाइट है, उस वेबसाइट के थ्रू मैं बीबीसी डॉट कॉम पे जा सकता हूं। तो जब कोई बंदा सर्च इंजन पे सर्च करेगा तो जितनी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस बीबीसी के ऊपर ज्यादा होगा, यानी अगर बीबीसी को दूसरी वेबसाइट्स ने ज्यादा रेफर किया होगा तो उतना ज्यादा चांस है बीबीसी का सर्च रिजल्ट में ऊपर आने का। और ये हमारा मेन गोल है। जो सर्च इंजन है उसका मेन गोल ही ये है कि वेबसाइट की जो रैंकिंग है वो सर्च इंजन में सबसे यानी ऊपर कितनी आ सकती है, that is the main objective. तो लिंक Juice एक हमें वोट ऑफ कॉन्फिडेंस प्रोवाइड करता है। अब just look at this image. अब आप ये सोचें कि एक मेन वेबसाइट है, लेट्स सपोज मेरी एक वेबसाइट है, अब उस वेबसाइट को चार और वेबसाइट्स रेफर कर रही हैं, यानी मेरी वेबसाइट पे आने के चार रास्ते मौजूद हैं, यानी मेरी वेबसाइट पे चार डिफरेंट पाथ से कोई भी एंड यूजर आ सकता है। इससे मुराद ये है कि मेरी वेबसाइट पे चार लोगों का वोट ऑफ कॉन्फिडेंस है, यानी चार लोग ये कह रहे हैं कि जो कंटेंट मेरी वेबसाइट पे मौजूद है वो क्वालिटी का कंटेंट है। ये बात हम पहले भी डिस्कस कर चुके हुए हैं कि एक ह्यूमन के लिए ये डिटरमिन करना कि कंटेंट क्वालिटी का है या नहीं, ये रिलेटिवली इजी है, लेकिन हमारा इशू ये है कि we are not talking to humans, हम कंप्यूटर को बता रहे हैं, यानी हम सॉफ्टवेयर को बता रहे हैं, यानी at the end of the day search engine ने ये डिटरमिन करना है कि जो मेरी वेबसाइट का कंटेंट है वो कितना क्वालिटी वाला है और कितना रेलिवेंट है। तो यानी I mean it's we are no more talking to humans. तो इसका एक क्राइटेरिया ये है कि मेरी वेबसाइट पे कितनी और वेबसाइट्स ये, ये कंफर्म कर रही हैं कि मेरी वेबसाइट का कंटेंट क्वालिटी वाला है। तो इसको जज करने का एक तरीका ये है कि number of external links which I have. पहले केस के अंदर अगर मेरी वेबसाइट को चार एक्सटर्नल वेबसाइट्स रेफर कर रही हैं, तो जब रेफर करती हैं तो इसका मतलब ये होता है कि एक्सटर्नल वेबसाइट्स अपना वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दे रही हैं, तो मेरी वेबसाइट का जो लिंक Juice है वो ज्यादा होगा। तो, तो पहले पार्ट में देखें it is more than half, यानी जो मेरा कॉन्फिडेंस है मेरी वेबसाइट का पेज ए के ऊपर, वो देखें अगर चार वेबसाइट्स रेफर कर रही हैं तो वो ज्यादा फिल हुआ हुआ है। दूसरे केस के अंदर अगर मेरी वेबसाइट को फॉर एग्जांपल पेज बी है, उसको अगर दो वेबसाइट्स रेफर कर रही हैं तो वो देखें वो जरा कम फिल हुआ हुआ है। ये जो, जो पॉट फिल कम या ज्यादा हुआ हुआ है ना, ये बेसिकली वोट ऑफ कॉन्फिडेंस है। तो जितना ज्यादा आपका लिंक Juice ज्यादा होगा उतना ज्यादा चांस है कि आपकी वेबसाइट का सर्च इंजन के ऊपर रिजल्ट जो है वो ऊपर आएगा, क्योंकि जो गूगल है वो इन यूआरएल्स की जो रेफरिंग है या जो लिंक जूसेस हैं इनको, अ, अ, पेज रैंकिंग के अंदर बड़े, अ, यू नो, बड़ा एक इंपॉर्टेंट इसका रोल है। तो, अ, सर्च रिजल्ट में किसी वेबसाइट के ऊपर या नीचे आने का बहुत ज़्यादा इंपैक्ट होता है उसकी the quality of link building, mean link juice एक बहुत बड़ा फैक्टर है किसी वेबसाइट की सर्च में अपीयर होने का, आई मीन ऊपर अपीयर होने का या उस या, या कम लेवल पे अपीयर होने का।